हेलो दोस्तों, मैं दिवाकर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी को अपने चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम आपको REC kannauj का कॉलेज का रिव्यू देने वाले हैं। सारा कुछ वन बाई वन डिस्कस करेंगे, जितनी भी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, fee, hostel facility, placement, opening, closing rank, मतलब सब कुछ आपको बताने वाले हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरीके के कॉलेज से रिलेटेड और एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए। इससे पहले हमने आईआईटी लखनऊ, जो कि एकेटीयू का टॉप कॉलेज है, उसका रिव्यू ऑलरेडी अपलोड कर चुका है। आप लोगों का काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी उस पर आया है, इसीलिए मैंने इस वीडियो को आपके सामने ला रहा हूँ। तो देखो, सबसे पहले तो जो REC kannauj है वो एकेटीयू का one of the best government college है। अब मैं बेस्ट गवर्नमेंट कॉलेज क्यों बोल रहा हूँ वो आपको आगे की वीडियो में पता चलता रहेगा। तो देखो, हर चीज़ बिल्डिंग से नहीं होती है, इंफ्रास्ट्रक्चर से नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं तब उसको बेस्ट बोल सकते हैं। तो ये जो है सबसे पहले टॉप कॉलेज है एकेटीयू का, और ये जो मिलता है वो जो जेई मेंस का आपका रिजल्ट होता है उसके बेसिस पे अपना counselling कराती है एकेटीयू, और वहाँ से आपको मिलता है। तो देखिए, और ये हमारा इंस्टाग्राम का हैंडल है, अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं। आप इसको सर्च करके इंस्टाग्राम पे और जुड़ सकते हैं। तो देखिए, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि REC kannauj का जो फुल वीडियो ब्लॉग है, वीलॉग, वो हमारे दोस्त का चैनल है, उसने बहुत ही अच्छे तरीके से वहाँ पे बताया हुआ है। तो मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, चैनल का भी लिंक दे दूंगा, आप जा करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और वहाँ पर बहुत ही अच्छे से सारे के सारे जितने भी कंपटीशन हुए हैं और स्पोर्ट्स हुए हैं, टेक फेस्ट हुए हैं, सारा का सारा वीडियो उसने अपलोड कर दिया है। तो आप जा करके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं REC kannauj college के रिव्यू के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं फ़ी डिटेल की। तो यहाँ पे फ़ीस कितनी लगती है? तो देखो, अगर बात करें बीटेक फर्स्ट ईयर का और लेटरल एंट्री का, तो जो आपका फ़ीस है टोटल वो साठ हज़ार रुपये लगते हैं। और बीटेक सेकेंड ईयर का बात करें, थर्ड ईयर का, फोर्थ ईयर का, तो वो फीस बराबर है, चौवन हज़ार रुपये लगते हैं, ठीक है। और इसमें आप देख सकते हैं कॉशन मनी है पाँच हज़ार, जो कि आपको रिफंडेबल होता है। अब वो आप जब निकल कर जाएंगे चार साल के बाद तो आपको मिल रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं हॉस्टल और मेस fees कितना कितना लगता है। तो देखो, हॉस्टल का fees लगता है बारह हज़ार, दो हज़ार कॉशन मनी लगती है, तो मतलब हॉस्टल मिला करके चौदह हज़ार हो गया। और जो आपको मेस का fees देना पड़ता है वो सोलह हज़ार पाँच सौ देना पड़ता है। लेकिन एक बात ध्यान रखना, जो ये मेस का fees है ना, ये बढ़ सकता है और घट सकता है। अगर ज़्यादा सेमेस्टर लंबा चल गया तो बढ़ भी सकता है, दो चार हज़ार कोई वो नहीं, इशू नहीं है। तो पूरा मिला करके जो एक सेमेस्टर का लगता है, और हाँ ये जो है पर सेमेस्टर है, यहाँ पे लिखा हुआ है पर सेमेस्टर सोलह हज़ार पाँच सौ, लेकिन ये जो हॉस्टल का fees लगता है वो पूरे एक साल के लिए लगता है, एक ईयर के लिए, ठीक है। तो तीस हज़ार पाँच सौ आपको देना होगा। और जितनी भी fees होती है ना, वो एसबीआई कलेक्ट मोड के थ्रू आपको पेमेंट करना होता है। तो वो आपको एसबीआई के साइट पर जा करके सब कुछ डिटेल मिल जाएगा। और ये हमारा कॉलेज का जो ऑफिशियल साइट है, वो जा करके आप विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम हॉस्टल के बारे में। तो देखो यार, किसी भी कॉलेज का जो हॉस्टल होता है बहुत ही क्रूशियल पार्ट होता है, क्योंकि जो बच्चे आते हैं तो देखते हैं कि हम कहाँ पे रहेंगे, कहाँ पे स्टे करेंगे, क्योंकि नए जगह पे आ रहे हैं तो दिक्कत तो होती है। तो देखो, आपको बता दें कि रिसेंटली हमारे कॉलेज में चार हॉस्टल हैं। जो फर्स्ट हॉस्टल है कदम हॉस्टल, ये सबसे ओल्डेस्ट हॉस्टल है, ठीक है, ये बॉयज़ के लिए है। सेकेंड हॉस्टल गुलमोहर है, ठीक है, ये भी बॉयज़ के लिए है। और जो थर्ड हॉस्टल है वो पलास हॉस्टल है, ये बॉयज़ के लिए है, लेकिन ये सिंगल सीटर रूम है। यहाँ पे एक बच्चों को एक रूम दिया जाता है। तो देखो, ये ऐसा होता है कि जो पहले आया और पहले पाया, मतलब कि इसमें कोई भी ये नहीं होता है कि आपको जो नंबर देखा जाएगा, रैंक देखी जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आप इस बार जो अलॉटमेंट हुई है तो हमने दोस्तों से पता किया है, तो ऐसे ही मिली हुई है कि जो पहले फॉर्म भर दिया उसको वो हॉस्टल अलॉट कर दिया गया, ठीक है। अब बात करते हैं गर्ल्स के लिए। जो भी गर्ल्स देख रही हैं तो गर्ल्स का देखो सिर्फ एक ही हॉस्टल है, अपरजिता हॉस्टल नाम से, जो कि गर्ल्स हॉस्टल है। ये सिंगल सीटर नहीं है, यहाँ पे दो या तीन लड़कियाँ रहती हैं साथ में। और देखो यहाँ पे लड़कियों के लिए बहुत ही सही सुविधा ये है कि लड़कियों को बाहर नहीं जाना पड़ता है। जैसे पहले हॉस्टल की कमी थी, अभी भी कमी है, तो कुछ बच्चे जो होते हैं बाहर रहते हैं, लेकिन गर्ल्स के लिए ये सुविधा है कि गर्ल्स को हॉस्टल मिल जाता है रुकने के लिए, ठीक है। तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और एक हॉस्टल में लड़कियां आ जाती हैं क्योंकि स्ट्रेंथ थोड़ी कम रहती है लड़कियों की, आपको पता ही होगा गवर्नमेंट कॉलेज में तो वैसे भी कम ही रहती है, ठीक है। तो ये रहा हमारा हॉस्टल, टोटल चार हॉस्टल हैं। अगर आपको कोई भी और जानकारी चाहिए हॉस्टल के रिगार्डिंग, कॉलेज के रिगार्डिंग, तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना। हमने टारगेट बनाया है इस वीडियो से अपने डेढ़ सौ सब्सक्राइबर को पूरा करना, और इस वीडियो पे कम से कम पचास लाइक तो यार होने ही चाहिए, ठीक है। और अगर आप नेक्स्ट कॉलेज कौन सा चाहते हो वो कमेंट बता देना, हम उस पर वीडियो ला देंगे। अब बात करते हैं फैसिलिटीज़ क्या क्या मिलती हैं, ठीक है। तो वाईफाई इन हॉस्टल और कैंपस, तो वाईफाई की बात करें तो देखो हॉस्टल में तो मिल रही थी लेकिन फ़िलहाल नहीं मिल रही है, लेकिन कैंपस में आपको मिलेगा वाईफाई की सुविधा, लाइब्रेरी में आपको मिल जाएगी वाईफाई। वाटर कूलर तो हर एक फ्लोर पर वाटर कूलर आपको अवेलेबल कराया जाएगा विथ आरओ सिस्टम, मतलब कि पानी साफ रहेगा, ठंडा रहेगा। गीज़र इन वॉशरूम ये है कि नहीं, तो देखो यार इसको तो मैं ना ही बोलूँगा क्योंकि गीज़र हर वॉशरूम में तो अवेलेबल नहीं कराया गया है, लेकिन हाँ जो भी ओल्ड हॉस्टल है ना उसमें एक गीज़र है, तो उसको आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो। उसके बाद बात करते हैं इलेक्ट्रिसिटी और वाटर की। तो इलेक्ट्रिसिटी और वाटर चौबीस घंटे अवेलेबल रहती हैं। कभी कभी मान लो अगर बारिश का मौसम हुआ या कुछ दिक्कत आई टेक्निकल तो चली जाती है लाइट या फिर रहती है। अब बात करते हैं जिम, कॉलेज में जिम है कि नहीं, तो देखो इसका साफ साफ है नो।
इसका जो आंसर है वो नो, क्योंकि REC kannauj में ऐसी कोई भी फैसिलिटी नहीं है जो कि जिम प्रोवाइड कराती है, या तो कॉलेज कैंपस के अंदर या हॉस्टल के अंदर कहीं भी जिम की सुविधा आपको नहीं दी जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं मेडिकल फैसिलिटी की। तो मेडिकल फैसिलिटी आपको दिया जाएगा इमरजेंसी के लिए, कॉलेज में अवेलेबल रहता है डिस्पेंसरी, आप वहाँ पे जा करके छोटी मोटी दवाइयाँ ले सकते हो। और नहीं तो हॉस्टल में अगर आपकी तबीयत ख़राब होती है तो वो सारा कुछ मैनेजमेंट देखता है, एम्बुलेंस वगैरह का व्यवस्था करा दिया जाता है। अब देखो जो मेन पार्ट आता है ऑडिटोरियम, तो देख सकते हो ये है हमारा ऑडिटोरियम। यहाँ पे अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, हालांकि अभी काम रुका हुआ था लेकिन फ़िलहाल काम बहुत ही अच्छे से चल रहा है, मेरे ख्याल से लग जाएगा अभी कुछ साल तो लग ही जाएगा। ये देखो ये जो है ना, ये हमारा मेन कॉलेज का मेन गेट है, और ये जो है ये ऑडिटोरियम आपको दिख रहा होगा। और यहाँ से ये मेन हाईवे आता है, यहाँ आगे आगे से ये मेन हाईवे आता है और आपको हाईवे से उतर करके सीधे कॉलेज में जाने के लिए रास्ता है, मतलब कि मेन जगह पे कॉलेज है। थोड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर ख़राब है कॉलेज का मानते हैं, लेकिन कॉलेज ओवरऑल बहुत ही अच्छा है, क्योंकि पढ़ाई देखा जाता है ना, हर चीज़ नहीं देखी जाती इंफ्रास्ट्रक्चर से। तो देखो ये है अपना ऑडिटोरियम जो कि अभी बन रहा है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, बन जाएगा। और ये ऑडिटोरियम का अंदर का पार्ट है, यहाँ पे देख सकते हो आप कंस्ट्रक्शन का काम भी चल रहा है। ठीक है, तो ये मैंने अपने कॉलेज का ही लिया है फ़ोटो, तो आपको, और मैं आपको बता दूं कि मैं इसी कॉलेज में अभी बीटेक कर रहा हूँ, फिलहाल मैं थर्ड ईयर में हूँ। तो यहाँ से आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कराई गई हैं और इस कॉलेज के बारे में जो भी डिटेल होगा आपको बहुत ही अच्छे से और ग्राउंड रियलिटी के साथ बताई जाएगी। तो कुछ भी डिटेल चाहिए तो कमेंट करके पूछ सकते हो आप। और ये देखो लाइब्रेरी और कैंपस लाइफ कैसा है। देखो कैंपस लाइफ का तो फोटो मैं यहाँ पे अपलोड नहीं कर पाया हूँ, कैंपस लाइफ नॉर्मल ही है यार, उतना हाई फाई कैंपस लाइफ नहीं है। और लाइब्रेरी में देखो ये मैं हूँ, हम लोग पढ़ रहे थे तो एक फ़ोटो हमने मिल गया, गैलरी में था तो निकाल दिया। ये हमारे दोस्त हैं जिनका चैनल हमने बताया है आपको पहले, आप जाकर सब्सक्राइब करना। ठीक है, तो ये देखो लाइब्रेरी में चेयर की सुविधा काफ़ी अच्छी दी गई है, ब्लैक वाली जो चेयर है मूविंग चेयर है, आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। बुक्स काफ़ी अच्छी हैं, मतलब लाइब्रेरी उतनी बड़ी तो नहीं है लेकिन हाँ बुक काफ़ी ज़्यादा है, आपको प्लेंटी ऑफ बुक्स मिल जाएंगे पढ़ने के लिए। ठीक है, तो आप यहाँ पे आकर के अच्छे से अपना स्टडी कर सकते हो। और लाइब्रेरी में जो वाईफाई की सुविधा है पहले तो नहीं थी लेकिन अब अवेलेबल करा दिया गया है, तो आपको मतलब जब तक खुला रहेगा दस से पाँच आपको वाईफाई मिलता रहेगा। ठीक है, तो यार ये मैं हूँ और आप जा कर के यहाँ से मेरा इंस्टाग्राम हैंडल यूज कर सकते हो, वहाँ से जुड़ो मेरे साथ। ठीक है, अब देखो अब बात करते हैं मेन लैब रूम, मतलब ये जो है अपना मेन जो लैब रूम है वो है कंप्यूटर लैब जो है। यहाँ पे देख सकते हो आप स्मार्ट बोर्ड रखी गई है, जो भी टीचर लोग पढ़ाते हैं वो यहाँ पढ़ाते हैं। यहाँ पे कंप्यूटर लैपटॉप की सुविधा दी गई है। और ये अपने कुछ क्लासमेट्स हैं जो कि हम लोग पढ़ते टाइम फ़ोटो निकाले थे। ऐसा करना तो नहीं चाहिए लेकिन चलो ठीक है।
और काफ़ी बड़ा है लैब, कंप्यूटर की कमी नहीं होती है। और ऐसे छोटे मोटे लैब तो मतलब बहुत सारे हैं, लेकिन ये जो है ना, ये मेन लैब है, जैसे ये मेन कंप्यूटर लैब है, और बाकी स्मॉल स्मॉल तो हैं ही दो तीन अपने अपने फैकल्टी के, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे जो कॉलेज में आने से पहले बच्चा देखता है वो है प्लेसमेंट। तो देखो प्लेसमेंट की अगर बात करें तो आपको पता है कि जितने भी गवर्नमेंट कॉलेज हैं वो रियल प्लेसमेंट प्रोवाइड कराती हैं, प्राइवेट कॉलेज की तरफ फेक नहीं होता है कि दो महीने बाद आपको निकाल दिया जाएगा। तो यहाँ पे प्लेसमेंट का अगर परसेंटेज वाइज आपको रिकॉर्ड बताया जाए तो ऑलमोस्ट मुझे लगता है कि पचास से चालीस परसेंट आपको प्लेसमेंट दिखाया जाता है, जो कि रियल होता है। मतलब ऐसा नहीं बड़ी बड़ी वादे किए जाएँ और आपको कुछ मिले ना। तो देखो कंपनियाँ जो आती हैं वो कैपेजिमी आती हैं, एसेंचर, माउंट ब्लू, और आप देख सकते हैं टी सी एस। उसके बाद और इनका जो देखो एसेंचर का जो पैकेज होता है वो बहुत ही अच्छा होता है, गुड पैकेज होता है, इसका ही पैकेज बहुत ही अच्छा होता है। टी सी एस थोड़ा एवरेज पैकेज प्रोवाइड कराती है हमारे कॉलेज में पर्सनली, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है और स्टेट गवर्नमेंट है, तो आप समझ सकते हो कितना पैकेज देती नहीं है कंपनियाँ। अब बात करते हैं नेक्स्ट, ये है हमारा प्लेसमेंट का। तो यहाँ भी देखो टी सी एस आ रही है, प्रिज्म है, कॉग्निजेंट है, ठीक है। तो ये देखो ये है हमने अपने कॉलेज की साइट से उठाया हुआ है जो प्लेसमेंट का रिकॉर्ड है, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ बच्चे हैं जिनका प्लेसमेंट हुआ है, अपने सीनियर सर लोग हैं, जिनमें से आपको देख दिख रहा होगा कि यहाँ पे देखो सोलह एल पी ए, सोलह एल पी ए, सोलह एल पी ए। तो ये देखो ये कैडेंस कंपनी है और ये क्वालकम है और यहाँ पे ये कोई कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो पैकेज गया है अपने कॉलेज का वो सोलह एल पी ए गया है, जो कि मतलब कॉलेज से इन कैंपस प्लेसमेंट लगी है। ये जो सोलह लाख की प्लेसमेंट लगी है ना वो इन कैंपस मतलब कैडेंस जो कंपनी है, कैडेंस इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट की ई एल, ये जो कोर कंपनी आई हुई थी अपने कॉलेज में सिर्फ एक बच्चे को सेलेक्ट करी है। तो ये देखो ये मतलब ग्राउंड रियलिटी है, हकीकत है कि पैकेज कम लगते हैं, लेकिन जो लगते हैं ना वो जेन्युइन लगते हैं, ओरिजिनल लगते हैं, ठीक है। कोई फेक वेक नहीं चलता है भाई यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेज में। आपको कुछ नहीं मिलेगा तो आपको सीधे घर का रास्ता दिखाया जाएगा। ऐसा नहीं प्राइवेट की तरह कि आपको दो लाख तीन लाख पकड़ा दिया गया और दो महीने बाद निकाल दिए वो लोग, ठीक है। अब देखो अब बात करते हैं ओपनिंग और क्लोजिंग रैंक का। तो राउंड वन का अगर बात करें तो देखो राउंड वन में जहाँ तक यहाँ पे डाटा मिला हुआ है साइट से, तो ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का ये देखो सारा कुछ ओपन मैंने बता रखा है। अगर आपको कोई भी कैटेगरी का चाहिए O B C, E W S को, तो आप जा करके कमेंट पूछ सकते हो, मैं बता दूंगा आपको। तो देखो अगर इलेक्ट्रिकल का बात करें तो बोथ मेल एंड फीमेल का जो गया है एक लाख दस हज़ार ओपनिंग और एक लाख इक्यासी हज़ार ये फर्स्ट राउंड का है, ठीक है। और कंप्यूटर साइंस का बात करें तो अस्सी हज़ार और अंठानवे हज़ार। उसके बाद कंप्यूटर साइंस का बात करें शिफ्ट टू में ऑल इंडिया, ये देखो ये होम स्टेट कोटा का है, ये ऑल इंडिया कोटा का है, तो ऑल इंडिया थोड़ा सा कम गया है, ठीक है।
और अब राउंड टू की बात करें तो राउंड टू में देखो ये सिविल इंजीनियरिंग का गया है दो लाख चौहत्तर हज़ार, तीन लाख दस हज़ार, ठीक है। और सिविल इंजीनियरिंग में अगर होम स्टेट कोटा की बात करें तो तीन लाख छप्पन हज़ार, पाँच लाख चालीस हज़ार, काफ़ी ज़्यादा रैंक गया है यार। तो रैंक पे मत जाना, क्योंकि बच्चों को पता भी नहीं रहता है कि कॉलेज कौन सा अच्छा है, कौन सा ख़राब है, तो वो गलत अपना counselling कर लेते हैं। लेकिन जेनुइनली बता रहा हूँ, ये कॉलेज काफ़ी अच्छा है पढ़ने के लिए, अगर आप पढ़ना चाहते हो तो काफ़ी ठीक ठाक कॉलेज है यार। कंप्यूटर साइंस का आप देख सकते हो चौरासी हज़ार और एक लाख अड़तीस हज़ार बंद हो गया है। अगर बात करें इलेक्ट्रिकल का तो आप देख सकते हो एक लाख अंठावन से शुरू है और तीन लाख बारह तक चला गया है। और इलेक्ट्रॉनिक्स का थोड़ा सा बेटर जाता है एक लाख बावन हज़ार से लेकर के दो लाख छः हज़ार तक। तो अगर आपकी रैंक टू लाख के अंदर अंदर है तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स यहाँ पे आराम से मिल सकता है। अगर आप जनरल कोटा से बिलोंग करते हो तो, अगर आपकी कोई और कोटा लगती है तो फिर तो काफ़ी ज़्यादा रैंक तक भी मिल जाएगा। अब बात करते हैं राउंड थ्री का, तो देखो राउंड थ्री का भी वही सीन है। सिविल इंजीनियरिंग जो है वो दो लाख पचासी हज़ार से स्टार्ट होकर सात लाख तिरासी हज़ार तक चला गया है। और कंप्यूटर साइंस की बात करें तो नौ लाख तिरानवे हज़ार से शुरू होकर एक लाख बयालीस हज़ार तक चला गया। उसके बाद इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट की बात करें तो दो लाख इकतीस हज़ार से लेकर के चार लाख पाँच लाख करीब चला गया है ये। और इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो एक बहत्तर से लेकर के दो तेईस तक चला गया है, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा डाटा, आप देख सकते हो, अच्छे से पढ़ सकते हो। वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा इसलिए मैं पूरा नहीं बता रहा हूँ। अब बात करते हैं राउंड फोर और लास्ट राउंड का, ठीक है। तो देखो अगर सिविल डिपार्टमेंट की बात करें तो चार लाख छब्बीस हज़ार से चार लाख छब्बीस हज़ार, अच्छा मतलब ये सेम रैंक हो गया। इसका मतलब ये होता है कि कोई भी कैंडिडेट का अलॉटमेंट नहीं हुआ है, सिर्फ एक ही कैंडिडेट लिया है जिसकी रैंक ये है, ठीक है, एक बच्चा सिर्फ लिया हुआ है। और सी एस सी डिपार्टमेंट की बात करें तो एक लाख उन्नीस हज़ार से लेकर के इक्यावन हज़ार एक लाख चला गया ये, ठीक है। इलेक्ट्रिकल की अगर बात करें तो दो लाख निन्यानवे हज़ार से लेकर के सात लाख तिहत्तर हज़ार तक चला सकता है। मतलब देख रहे हो आप कितने ज़्यादा ज़्यादा रैंक पे इतने अच्छे कॉलेज आपको मिल रहे हैं, और क्या ही चाहिए यार, सरकारी कॉलेज आपको मिल रहा है, ठीक। और अगर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो एक लाख तिरासी हज़ार से लेकर के दो लाख तिरासी हज़ार तक चला गया, ठीक है। तो एक बात और है यार, देखो जहाँ तक बात करें गवर्नमेंट कॉलेज की, तो मुझे लगता है गवर्नमेंट कॉलेज में सबसे बड़ी बात है कि स्कॉलरशिप आपको मिल जाती है, ठीक है। स्कॉलरशिप आपको बहुत मतलब हर साल मिल ही जाती है लगभग। और और क्या चाहिए यार, अगर आप बीटेक कर रहे हो स्कॉलरशिप मिल रही है। प्राइवेट कॉलेज में आप जाते हो आराम से दस से बारह लाख रुपए आपके पापा मम्मी के लग जाते हैं, लेकिन सरकारी कॉलेज में आपको पैसा मिल भी रहा है, आप पढ़ भी रहे हो अच्छे से, तो यार सरकारी कॉलेज को अडॉप्ट करना चाहिए हमेशा, मेरा प्रायोरिटी यही रहता है। और अच्छे से पढ़ो लिखो, कहीं से भी पढ़ोगे तो प्लेसमेंट तुम्हारी लग ही जाएगी। ऐसा नहीं कि प्राइवेट में, जहाँ प्राइवेट में जाओगे थोड़ी सी मस्तियाँ हो जाएंगी, कॉलेज ज़्यादा अच्छा रहता है, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया होता है, पार्क वार्क मिल जाता है आपको मस्ती करने के लिए, ठीक है। तो यार ये रहा पूरा का पूरा वीडियो, और ये है हमारा इंस्टाग्राम का हैंडल अकाउंट, आप जा करके प्लीज़ ज्वाइन करो इसको।
ठीक है। तो आप कमेंट करके बताना कि किस कॉलेज पे आप नेक्स्ट वीडियो चाहते हो, हम उसको प्रोवाइड कराएंगे। और अगर आपको कोई भी डाउट है रिगार्डिंग स्कॉलरशिप, रिगार्डिंग प्लेसमेंट और कुछ भी, कॉलेज कैसा है क्या है, तो आप कमेंट में बेझिझक पूछो, मैं वन बाई वन आंसर दे रहा हूँ कमेंट में सबका, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए यार बहुत बहुत धन्यवाद आपका। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और दोस्तों के साथ शेयर करो जो counselling के रिलेटेड वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।